हेलो स्टुडेंट मैं विनु सर पर्फेट मास सोलुशन के और से आपके सामने ट्रिक्नोमेट्री की एक जबर्दस ट्रिक लाया हूँ यह ट्रिक अगर वीडियो आप पूरा देखते हो तो मुझे नहीं लगता कि यह ट्रिक आप कभी भूल पाओगे तो ट्रिक क्या है स्टुडेंट इस ट्रिक का नाम है ट्रेंगल ट्रिक और ट्रिक्नोमेट्री यह दो ट्रेंगल के उपर डिपेंड करता है दो ट्रेंगल मतलब जिस ट्रेंगल में 30 60 और 90 डिग्री एंगल होता है और दूसरे ट्रेंगल हो गया 45 45 90 डिग्री ओके तो इस दो से जल्द आंसर पाइंड करते हैं तो स्टुडेंट इस ट्रेंगल में अपने 30 45 और 60 डिगरी के एंगल की वैली फाइंड करेंगे तो पहला देखना पहला ट्रेंगल ले रहों में 30 60 और 90 डिगरी इसके पहले जो मैंने इंट्रडेक्शन आप ट्युनामेट्री ट्रेंगल अ पहले देखना जरूरी है तो 30 डिगरी के अपोजिट साइड को आपको वन सेंटीमेटर या वन यूनिक राडिस्टर्स लेना है देन हाइपोडिनियस टू और अपोजिट साइड और 60 डिगरी अंडर रूट 3 पतलब इस ट्रेंगल में 30 60 90 इस ट्रेंगल में आपको कौन से से लेना है अपोजिट साइड आप 31 हाइपोडिनियस टू एंड बेस ऑप थर्टी डिगरी इस अंडर रूट 3 तो इस वेल्यू से लेके आप 30 60 एंगल की वेल्यू कैसे फाइंड करोगे देखो पहले इसको पूरा ध्यान से देखना है ना कॉंसेट्रेशन पूरा बोल्ट ही आएगा थर्टी डिगरी क्या है मैं पहले यह ब्सक्राइब है तो जो एंगल ले रहे हो उस एंगल के अपोजिट साइड को प्ला डें और यह क्या हो जाएगा है यह अपने पहले भी बढ़ चुके है तो साइं 30 is equal to P by H तो P कितना है 1, 1 by 2 कॉस 30, कॉस 30 is equal to P by H is equal to P कितना है root 3 by 2, root 3 by 2 then 1030, 1030 degree P by B is equal to P कितना है 1, 1 upon under root 3 then cot 30, cot 30 is equal to B by P B by P, तो B by P इसका इन्वस हो जाएगा is equal to under root 3 by 1, okay then सेख 30, सेख 30 is equal to H by B is equal to 2, 2 by root 3 2 by root 3 और कोसेख 30 is equal to H by P that is 2 by 1, that is 2 आप 60 degree का value देखते हैं 60 degree के opposite side को P देखो, side के value change नहीं करना है सिप P और B ही change होगा जैसे मैंने कह लिया था 30 degree लिया था, opposite side P माना था आप 60 degree value value find करना है पहले 30 degree की value find की आप 60 degree की value find करना है तो स्रीप opposite side of the 60 degree is P and this is a B, this is H will as it is तो यह value जे है, value change नहीं करना है आपको से P और B ही change करना है तो साइन 60 क्या हो जाएगा साइन 60 is equal to P by H is equal to P कितना है root 3, root 3 by 2 okay, then cos 60 is equal to P by H 1 by 2, then 1060, 1060 degree what is degree? degree is the limit of angle so 1060 is equal to P by B okay, to P root 3 by 1 then cot 60, cot 60 is equal to B by P that is 1 by root 3 660, 660 degree is equal to H by B that is 2 by 1 of Cosec 60, Cosec 60 degree is equal to H by P that is 2 by root 3 इस प्रकार आप 60 degree के value find कर सकते हो student अब देखते हैं अपन 45, 45, 90 degree का angle okay, angle to angle अब इसमें ए 45 angle की value अपने को find कर रहा है okay, अभी तक अपने 30 और 60 की देखा था आप कहीं क्या है, किस की value find करना है 45 degree की value find करना है okay, तो दोनो एंगल 45, 45 है तो यह दोनो एंगल अगर equal है तो opposite side भी equal होगी क्योंकि आइसोच लेज राइट एंगल ट्रेंगल बनेगा पाइतागुरस के true अगर पाइन करोगे तो आपको हाइपोटिनेस की value कितने मिलेगी root 2 मिलेगी तो जैसे मैं यह एंगल ले रहो 45 यह लोग यह लोग दोनों सेम है is equal to you know b1 or h root 2 1 by root 2 then tan 45 tan 45 degree p by b is equal to 1 by 1 that is 1 okay then cot 45 cot 45 degree b by p is equal to 1 by 1 that is also 1 then sec 45 say 45 is equal to h by b that is root 2 by 1 that is root 2 and cosec 45 cosec 45 degree is equal to h by p that is root 2 by 1 अगर यह वीडियो आपको बसंद आए तो इसे लाइक करना और इस वीडियो को सब्सक्राइब करना भूलना मत क्योंकि क्या होता है कि आपका एक वेलिवेबिल सब्सक्राइब हमको इस प्रकार के एजुकेशन वीडियो बनाने के लिए मोटिविशन करता है तीकि है